जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Avtar study 7054 में। मैं पाल प्रवीण आज के वीडियो में बात करेंगे उत्तर प्रदेश का इतिहास। आज का टॉपिक आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखें। इस वीडियो के माध्यम से महत्वपूर्ण तीस प्रश्न कवर करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो सभी लोग वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं आज की शानदार क्लास। आज का पहला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस नवपाषाणिक पुरास्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग इसको नोट करेंगे। उत्तर प्रदेश के किस नवपाषाणिक पुरास्थल से धान की खेती के साक्ष्य मिले हैं? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कोल्ड हिबा से साथियों मिले हैं। आपने इसको नोट करना है, ठीक है। कोल्ड हिबा मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग इसको स्टार बना करके नोट करेंगे। अगला ऑप्शन है, पुरापाषाण कालीन स्थल बेलन घाटी बेद, बेलन नदी घाटी का साक्ष्य उत्तर प्रदेश के किस जनपद से प्राप्त हुआ है? पुरापाषाणकालीन स्थल बेलन नदी घाटी का साक्ष्य उत्तर प्रदेश के किस जनपद से प्राप्त हुआ है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इलाहाबाद से प्राप्त हुआ है। आप सभी ने इसको नोट करना है। अगला ऑप्शन है, लोहे की खोज उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई? मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग इसको नोट करेंगे। लोहे की खोज उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ई, वाराणसी। आप सभी लोग इसको नोट करेंगे। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में लोहे की खोज की गई थी। अगला ऑप्शन है, मध्य पाषाणकालीन स्थल सराय नहर सराय नहर राय उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? सराय नहर राय उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्रतापगढ़ में, ठीक है। आप सभी लोग नोट करेंगे, उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ में सराय नहर राय ये स्थित है। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है, वेलन नदी घाटी की खुदाई किसके निर्देश में कराई गई? वेलन नदी घाटी की खुदाई किसके निर्देश में कराई गई? सही आंसर है option number D, professor G R Sharma. Most important point है, ठीक है, प्रोफेसर जी आर शर्मा के निर्देश में कराई गई। अगला ऑप्शन है, उत्तर प्रदेश के किस पुरापाषाणिक स्थल से अस्थि निर्मित मातृ देवी की प्रतिमा प्राप्त हुई है? सभी लोग इसको नोट करेंगे। उत्तर प्रदेश के पुरापाषाणिक स्थल से अस्थि निर्मित मातृ देवी की प्रतिमा प्राप्त हुई है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी।
लोहदा नाला क्षेत्र, ठीक है, लोहदा नाला क्षेत्र से प्राप्त हुई है। अगला ऑप्शन है, राज्य के किन जिलों में नवपाषाणकालीन साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? आपसे पूछा गया है कि राज्य के किन जिलों में नवपाषाणकालीन साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? इलाहाबाद, मिर्जापुर, सोनभद्र सोनभद्र या फिर प्रतापगढ़। और इसका ऑप्शन साथियों ये है, तो यहाँ पर राइट आंसर है option number D, A B C D, यानी क्या साथियों आपके सभी जिलों में, ठीक है, सभी जिलों में पाए गए हैं, इलाहाबाद, मिर्जापुर, सोनभद्र और प्रतापगढ़। अगला ऑप्शन है, निम्नलिखित में कौन सा नवपाषाणिक स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? कौन सा नवपाषाणिक स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित है? सही आंसर है साथियों इस प्रश्न का option number B, Koldihwa. Most important point है और ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला ऑप्शन है, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल आलमगीरपुर कहाँ स्थित है? सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल है आलमगीरपुर, ठीक है, आलमगीरपुर सबसे पूर्वी स्थल है और ये कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर है मेरठ में स्थित है। आप सभी लोग इसको नोट करिएगा। अगला ऑप्शन है, राज्य के किस जिले से पुरापाषाणिक साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? राज्य के किस जिले से पुरापाषाणिक साक्ष्य प्राप्त हुए हैं? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, सभी लोग इसको नोट करिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो प्लीज़ सभी लोग शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें सभी लोग। अगला ऑप्शन है, कौन सा महाजनपद उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं था? इसमें से कौन सा महाजनपद उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं था? सही आंसर है साथियों इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी, अंग। अंग साथियों ये उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं था। अगला ऑप्शन है, उत्तर प्रदेश में ताम्रपाषाणिक सभ्यता का साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुआ है? ताम्रपाषाणिक सभ्यता का जो साक्ष्य है उत्तर प्रदेश में किस स्थान से प्राप्त हुआ है? राइट आंसर है सहारनपुर से प्राप्त हुआ है। ताम्रपाषाणिक ताम्रपाषाणिक सभ्यता का जो साक्ष्य है ये सहारनपुर से प्राप्त हुआ है। मल्ला जनपद उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? मल्ला जनपद, ठीक है, मल्ला जनपद की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश के साथियों ये स्थित है कुशीनगर में। मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, कुशीनगर में स्थित है। अगला ऑप्शन है, चेंदी महाजनपद उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित था? चेंदी महाजनपद उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित था? राइट आंसर है option number sorry option number B, Banda. Most important point है, इसको नोट करिएगा।
अगला ऑप्शन है कपिल वस्तु वर्तमान उत्तर प्रदेश के किस जनपद में अवस्थित है? कपिल वस्तु पूछा गया है तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश के किस जनपद में स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सिद्धार्थनगर में। ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है सोलह महाजनपदों में से कितने महाजनपद वर्तमान उत्तर प्रदेश भूभाग वाले भाग में स्थित हैं? भूभाग में स्थित है। सही आंसर है इस प्रश्न का साथियों ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर सोलह है, आप सभी लोग इसको नोट करिएगा। और इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी आठ, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है बौद्ध धर्म का पालन किस राज्य को कहा जाता है? पालना मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। बौद्ध धर्म का पालना किस राज्य को कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश को बौद्ध धर्म का पालना कहा जाता है। ऋषि पतन या मृगदवा का आधुनिक नाम क्या है? ऋषिपत्तन या मृगदवा का आधुनिक नाम क्या है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी सारनाथ। अगला ऑप्शन है बुद्ध काल में उत्तर प्रदेश में कितने मुख्य गणराज्य थे? बुद्ध काल में उत्तर प्रदेश में कितने मुख्य गणराज्य थे? सही आंसर है साथियों इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी सात, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है। अगला ऑप्शन है महावीर स्वामी के समय जैन धर्म का प्रमुख केंद्र था। महावीर स्वामी के समय जैन धर्म का प्रमुख केंद्र था। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी मथुरा। आप इसको नोट करिएगा। अगला ऑप्शन है पांचाल महाजनपद की राजधानी कंपाली कंप्यालिस का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जनपद से है? पांचाल महाजनपद की राजधानी काम्पिल्य का संबंध उत्तर प्रदेश के किस जनपद से है? सही आंसर है साथियों इस प्रश्न का option number B Farrukhabad, most important point है, आप इसको नोट करिएगा फर्रुखाबाद। उत्तर वैदिक कालीन किस मृदभांड के साक्ष्य संपूर्ण उत्तर प्रदेश से प्राप्त हुए हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए लाल मृदभांड के साक्ष्य उत्तर प्रदेश से प्राप्त हुए हैं। अगला ऑप्शन है भारत सरकार का राजकीय चिन्ह कहाँ से लिया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी सारनाथ से, जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है। टोपरा जहाँ से अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं वह राज्य किस जनपद में स्थित था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी सहारनपुर। अगला ऑप्शन है अगला ऑप्शन है साथियों, अयोध्या का शिलालेख किस वंश के शासकों ने लिखवाया था? आप सभी लोग इसको नोट करेंगे। जो अयोध्या का शिलालेख है ये किस वंश के शासकों ने लिखवाया था? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, शुंग वंश के जो शासक हुए थे इनके द्वारा अयोध्या का शिलालेख लिखवाया गया था। अगला ऑप्शन है, उत्तर प्रदेश के किस जनपद को भारतीय मूर्तिकला की जन्मस्थली माना जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मथुरा को। मथुरा को भारतीय मूर्तिकला का जन्मस्थली माना जाता है। अगला ऑप्शन है, कुषाण वंश के शासकों की दूसरी राजधानी कहाँ थी? जो कुषाण वंश के शासक थे इनकी दूसरी राजधानी कहाँ थी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दूसरी राजधानी मथुरा में थी। अगला ऑप्शन है, भगवान बुद्ध की मृत्यु उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई थी? भगवान बुद्ध थे साथियों, इनकी मृत्यु उत्तर प्रदेश के किस जनपद में हुई थी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुशीनगर में हुई थी भगवान बुद्ध की मृत्यु उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में। अगला ऑप्शन है, स्कंदन गुप्त ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भितरी अभिलेख लिखवाया था? स्कंदन गुप्त ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद में भितरी अभिलेख लिखवाया था? आप सभी लोग इसको स्टार बना करके नोट करिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। और इस प्रश्न का साथियों राइट आंसर है option number C, Ghazipur. Most important point है, सभी लोग इसको नोट करेंगे। साथियों आज के वीडियो का लास्ट प्रश्न था। इस वीडियो के माध्यम से हमने 29 क्वेश्चन कवर किए हैं जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। सभी लोग वीडियो को देखें, कमेंट करके हमको ज़रूर बताएं कि इन 29 प्रश्नों में कितने प्रश्नों का आपने सही से आंसर किया है। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।